बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, बोलो श्री पन्ना धाम की जय, बोलो श्री सुंदर साथ की जय। आप सब सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजमान शोभायमान नूरी प्रियतम प्राण वल्लभ हृदयेश्वर आपके कोमल नूरी चेतन सुगंधित चरणारविंद में कोटान कोट प्रणाम जी। 130वां दिन श्री बीतक साहेब, भीम की नजर खुली, जाए पहुंची लीला मोह। सुंदर साथ जी कहाँ पहुंच गई? लीला मोह। तब आये कदमों लगा अपने कबीले सो, पूरे कबीले समेत कदमों आकर लग गए। नजर खुली, आत्मदृष्टि खुली और लीला में पहुंच गई। सुंदर साथ जी ऐसे पहुंच जाते हैं जैसे भैरव ठक्कर जी पहुंच गए। इसी प्रकार कौन सी लीला में इनकी नजर चली गई। आज हम भीम भाई जी का अति सुंदर प्रसंग बहुत ध्यान से अपने हृदय में उतारेंगे। वन ऑफ द 12 मोमेंट्स जो रहे हैं वो भीम भाई सूरत के सुंदर साथ रहे हैं। तो एक एक इनका शब्द इनके जीवन से रिलेटेड जो जो लिखा गया वो जरूर हमारे जीवन में हमें उतारने की प्रेरणा दे रहा है। तो बहुत ध्यान से हृदय में उतारेंगे। प्रणाम जी, प्रणाम जी। आइए चलते हैं अति सुंदर वाणी गायन, और वो भी हमारी प्यारी आशिमा जी के मुखारबिंद से। प्रणाम जी। हाँ जी, एक मिनट जी, प्रणाम।
प्रणाम जी, सभी सुंदर साथ को प्रणाम जी। अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, तुम आए करो आराम। सेज बिछाई रुच रुच के, सेज बिछाई रुच रुच के ही तुम्हारा विश्राम। अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, तुम आए करो आराम। इश्क सुराही ले हाथ में पिलाओ उठो जाम।
अपनी अंगना जो अर्श की, अपनी अंगना जो अर्श की, ताय दीजे अपनो ताम अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, तुम आए करो आराम। तुम ले क्या फुरमान में, हक अर्श मोमिन कलू, सो सुकन पालो अपना, सो सुकन पालो अपना, तुम हो मेरे महबूब अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, तुम आए करो आराम। कहे महामत अरवार्श से, जो कोई आई होए उतर, कहे महामत अरवार्श से, जो कोई आई होए उतर, सो इन स्वरूप के चरण लेके, सो इन स्वरूप के चरण लेके, चलिए अपने घर। अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, तुम आए करो आराम। सेज बिछाई रुच रुच के, सेज बिछाई रुच रुच के, एही तुम्हारा विश्राम। अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, तुम आए करो आराम। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी सोनिया जी।
प्रणाम जी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। ये वही आशिमा है जो कहती हैं कि मैं किरंतन नहीं गा सकती, मुझे एक ही आता है। और ये देखिए Our own zooms own जो होते हैं ना, बिल्कुल यहाँ से शुरू हुए और इतना सुंदर, इतना मीठा उनका कॉल आता है, मेरी बारी जल्दी मत रखिएगा, मुझे और किरंतन गाने आते नहीं है, मुझे तो बस एक ही आता है, वारी रे वारी। और अब देखिएगा एवरी टू वीक्स में कैसे Rajji इनको नया किरंतन, नया वाणी गायन अंदर देते हैं। और ये कितनी प्यारी कलाकार, जो सीखे सिखाए ना सोहबतें वाले कलाकार होते हैं ना, अंदर से पिया जी जिनको देते हैं, ये वैसी उभर के निकलेंगे। बहुत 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 मीठा गायन, आपके चरणों में प्रणाम। Our very own and very talented सखी, मल्टी टैलेंटेड सखी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी। बहुत सुंदर प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी। तैयार रखिएगा, अब हमें चाहिए, अब हमें हमेशा चाहिए होंगे, बारंबार चाहिए होंगे और हर बार नया चाहिए होगा। प्रणाम जी। आइए सुंदर साथ जी एक बहुत सुंदर सेवा के दर्शन करते हैं, जो हमारी एक और मल्टी टैलेंटेड जो सखी हैं और सेवा में जॉब कर रही हो चाहे कुछ भी कर रही हो, उन्होंने सेवा में अग्रसर ही रहना है, चाहे कहीं से भी समय निकालें, सोने में से निकालें, जागने में से निकालें, खाने में से निकालें, हमें नहीं पता सुंदर साथ जी जॉब करते हुए कैसे वो इतनी सेवा कर पाती हैं। अपनी टीम के लिए जितनी मीटिंग्स चाहिए, जितने टाइम जोन्स के अकॉर्डिंगली चाहिए, वो भी करती हैं। आपको पता है ना वो कौन है? हमारी प्यारी रूबी जी, बहुत प्यारी सखी, वेरी ब्यूटीफुल हार्टेड। और देखिए श्री बीतक साहिब की दूसरी प्रश्नोत्तरी बनकर तैयार हो चुकी है। अंदर दर्द महसूस होता है ना सुंदर साथ जी, कितना समय निकाल कर उन्होंने ये सेवा की होगी। पूरा दिन जॉब में रहती हैं, मैंने देखा बीमार थी, बुखार था, तब भी वो अपनी सेवा से पीछे नहीं हटी थी। तो हमने कितने दर्द से इसको करना है, कम से कम एक बार तो कर लें। किस लिए बनाई गई है हमारे हृदय में मेरे पिया जी की पता नहीं कौन सी बात उतर जाए। तो ये देखिए आज का, और ये बहुत सुंदर बहुत प्यारी पेंटिंग की सेवा हमारी प्यारी केया पटेल जी की अति सुंदर सेवा। केया की नहीं, माही की है ये शायद, है ना भैया, माही की है ना
हाँ जी दीदी, भाई।
जी? ये हमारी माही बिटिया की है, केया तो भी छोटी है। तो माही बिटिया के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम इतनी सुंदर पेंटिंग करने के लिए। हर बीतक साहब का क्विज नई नई पेंटिंग से सजा हुआ आएगा, तो बच्चों जिनकी रह गई है जल्दी से कंप्लीट कर लीजिए, क्या पता अगला आपका ही आने वाला हो। आइए चलते हैं, देखिए बहुत सुंदर प्रश्न, दो तीन बार तो प्रूफ रीड किए जाते हैं सुंदर साथ जी, ऐसे ही कोई सेवा नहीं लाई जाती आपके सामने। Most probably expert panels proof read करके आपके सामने लेकर आते हैं, तो जरूर कीजिएगा, पीछे की मेहनत बहुत होती है। तो सुंदर साथ की सेवा को शत शत प्रणाम जी। जी आइए चलते हैं अब हमारी प्यारी श्री बीतक साहब के अति सुंदर प्रसंग की ओर।
चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमारो ए। श्री महामती कहे साथ जी, भया चर्चा का वक्त। अब तुम सुनियो चित्त दे। लाल आगे आए बैठे इन तखत, लाल आगे आए बैठे इन तखत। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी। कहते हैं सखी जीवन हमारो है, तो ये जीवन हमारा होना चाहिए। चर्चा, वाणी, चितवन, यही अब हमारा जीवन होना चाहिए सुंदर साथ जी। आइए बहुत सुंदर स्वामी जी के टीका की ओर चलते हैं, प्रस्थान करते हैं। आइए चलें उस मंदिर में, कमरे को मंदिर कहा जाता है सुंदर साथ जी। आप चर्चनी सीखें तो हर कमरे को वहां मंदिर की उपमा दी गई है। तो आइए उस मंदिर में चलें जहां ये टीका है। आइए चलते हैं। आपन थे व्यापक लो जानी सूरत एक, जब नींद उड़ी अक्षर की ए जो फैली उड़ी अनेक। कहते हैं जब नींद उड़ जाती है, मैंने ये पूरी पढ़ी, मुझे लगा ये हम पूरा समझ चुके हैं श्री Krishna त्रिधा लीला में, और एक ही चौपाई में आ रहा था, इसलिए मैंने आज इसका नक्शा निकाला नहीं। श्याम भाई से क्या कहने लगे भीम भाई जी, अभी तक हम अक्षर ब्रह्म के स्वाप्निक स्वरूप आदि नारायण के व्यापक स्वरूप को ही ब्रह्म समझते थे, क्योंकि वो अक्षर ब्रह्म तक उनकी पहुंच है, वहां तक वेदांत में दिया गया उसके बारे में। किंतु अक्षर के मन अव्याकृत, हमें पता है मन, चित्त, बुद्ध और अहंकार अव्याकृत, सबलिक, केवल और सत स्वरूप। यदि आप डिटेल में जानना चाहते हो तो नक्शे भी इनके बनाए गए थे। श्री Krishna त्रिधा लीला के कुछ एपिसोड जरूर देख लीजिएगा सुंदर साथ जी। उनकी नींद के हटते ही आदि नारायण का स्वरूप अपने मूल को प्राप्त हो जाता है। और आदि नारायण कहाँ मिल जाते हैं जाके, मूल कहाँ है उनका, अव्याकृत है उनका मूल। और इसके साथ ही असंख्य लोकों की ये सृष्टि भी महाशून्य में लय हो जाती है। संपूर्ण प्रकृति मंडल में अक्षर का स्वाप्निक मन ही आदि नारायण के रूप में लीला करता है। अक्षर के मन अव्याकृत, मन चित्त बुद्ध अहंकार, इनकी माया भी कौन कौन सी है, सदरूप माया, चिद्रूप माया, आनंद माया, मूल माया, ये सब हमने किया था मोटा मोटा सा, बहुत डीप में नहीं किया हुआ सुंदर साथ जी, क्योंकि मुझे आता ही नहीं है। तो उनके मन अव्याकृत को धर्म ग्रंथों में ओम की संज्ञा दी गई है और अव्याकृत के स्वाप्निक स्वरूप आदि नारायण को भी ओम कहा जाता है। आदि नारायण के संकल्प से एको अहम बहुश्याम से अनंत सृष्टि का ये रूप दृष्टिगोचर हो रहा है। यानी कि अक्षर ब्रह्म जी का मन कौन है? अव्याकृत ब्रह्म। अव्याकृत का भी आगे स्वाप्निक स्वरूप है, वो है आदि नारायण। उनके संकल्प से एको अहम बहुश्याम से अनंत सृष्टि का ये रूप दृष्टिगोचर हो रहा है। इसी आदि नारायण को वेदांत, क्योंकि वो वेदांताचार्य हैं तो वेदांत की भाषा में शबल ब्रह्म या ईश्वर कहते हैं, उन्हीं को ही माना जाता है। हाईएस्ट अथॉरिटी वही होती है, उनके आगे का तो पता ही नहीं है। सृष्टि के कण कण में इनकी सत्ता के व्यापक होने से इनको व्यापक स्वरूप वाला कहा गया है। ये तीन अक्षर के पार की, अब इससे भी पार की बात उन्होंने सुन ली। ये तीन अक्षर के पार की लीला बताई अखंड। कौन सी लीला बता दी सुंदर साथ जी? कहते हैं लीला बताई अखंड, त्रिगुण विष्णु महाविष्णु की बोए न लोक ब्रह्मांड। ये तो अक्षर के भी परे की बात बता रहे हैं, अक्षरातीत के धाम की तो क्या, नाम की तो क्या, पूरी लीलाओं का वर्णन करे जा रहे हैं कि वहां सखियां अपने पिया के साथ कौन कौन सी लीलाएं करती हैं। त्रिगुण विष्णु महाविष्णु की कहते हैं, इसकी तो सुगंधी भी किसी को नहीं पता, यहाँ पे नाम तो छोड़ ही दो, आज तक अक्षरातीत की था भी किसी को नहीं थी। नेति नेति जही Ved निरूपा सुंदर साथ जी, नेति नेति कहकर हाथ जोड़ दिए गए थे, ना इति ना इति, यहाँ पर तो नहीं है और हमें नहीं पता वो कहाँ पर है। उनकी सुगंधी इस ब्रह्मांड में भिन्न भिन्न लोकों में त्रिगुणात्मक बंधनों में रहने वाले ब्रह्मा विष्णु शिव, ब्रह्मा त्रिगुण को भी नहीं, विष्णु महाविष्णु को भी नहीं है, महाविष्णु आदि नारायण जी को ही बोला जाता है। ब्रह्मा विष्णु शिव तथा आदि नारायण को सुगंधी भी नहीं है। और हमें ये बातें कैसे इजीली अवेलेबल होती जा रही हैं, इसीलिए तो कदर नहीं है सुंदर साथ जी। पर भीम जी भाई को बहुत कदर है, क्योंकि ऑलरेडी केवल ज्ञान लेकर नहीं आए हैं, पॉइंट टू बी नोटेड। ज्ञान के साथ जितना भी ज्ञान है उतनी रहनी उतार कर आए हैं वो। वो रहनी की कल एक, एक मिसाल आई थी सुंदर साथ जी, उनकी क्या एग्जाम्पल आया था, कहाँ से पता चला था कि जितना भी ज्ञान उनके पास है उतनी रहनी उनके पास है। क्या एग्जाम्पल कल हमने पढ़ा था भीम जी भाई के बारे में?
क्यों ऐसा कहा गया कि जितना ज्ञान भी वो लेकर आए हैं Vedo का, उनको उतार कर आए हैं अंदर। उनमें ईर्ष्या डैश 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 क्या था सुंदर साथ जी, याद आया आपको? एक एग्जाम्पल आया था बहुत प्यारा, भीम जी भाई का प्रसंग अभी शुरू ही हुआ था, नहीं याद सुंदर साथ जी को? कोई बात नहीं। तो उसमें कहते हैं द्वेष ईर्ष्या उनमें है ही नहीं। और एक बहुत प्यारा एग्जाम्पल ये आया था, उन्होंने कहा था कि उन्होंने एक बार भी नहीं सोचा कि मैं इन गुरु को छोड़ के इनकी चर्चा क्यों सुन रहा हूँ। उनके दिल में एक बात भी ये, एक बार भी ये बात नहीं आई कि मैं इनकी चर्चा क्यों सुनूं अपने गुरु को छोड़ के। तो ये वही कर सकता है, आगे बढ़ने की भावना उसी में हो सकती है, और बिना ईर्ष्या द्वेष विकारों के, जो कि ज्ञान को अपनी रहनी में उतार कर आया हो। जितना भी ज्ञान है उतना उतार के आए हैं। हमारे पास इतना ऊँचा ज्ञान है और रहनी हमारी इतनी नीचे है, इतनी नीचे, हाउ, क्यों है ऐसा? जब तक रहनी और ज्ञान मैच नहीं होगा ना, तब तक प्रेम का पुट नहीं आएगा सुंदर साथ जी। कोरा ज्ञान ही रहेगा, रहनी होगी नहीं। अगर सिर्फ ज्ञान झरता है मुख से पर रहनी नहीं है, प्रेम नहीं आएगा सुंदर साथ जी। ये एक धारणा गलत है कि केवल ज्ञान से प्रेम आ सकता है। यदि हम सुंदर साथ से प्रेम नहीं करते, यदि हम उनका दिल दुखा दिया करते हैं, यदि हम सुंदर साथ को गलत राह पे चलना, चलना सिखाते हैं या फिर उनको चलाते हैं, तो ये एक वो मिसलीडिंग टाइप का ही रह जाएगा। अपने अंदर भी प्रेम नहीं आएगा और किसी के अंदर आने भी नहीं दिया जाएगा यदि सुनाने वाले सुंदर साथ हों, सुनने वाले सुंदर साथ हो। बहुत खबरदार होके कहीं भी सुनिए सुंदर साथ जी, not a boundation, not a single boundation. आपने इस मंच की ब्यूटी जरूर देखी होगी सुंदर साथ जी। दिस मंच वेरी प्राउडली, इस मंच पर आप किसी भी सुंदर साथ की गुण गाते हैं, प्रशंसा करते हैं, खिड़े मत्थे, पंजाबी में कहते हैं खिले हुए माथे के साथ उसको स्वीकार किया जाता है। कभी इस मंच की गरिमा कहीं गाकर देखिएगा, गाने दी जाती है कि नहीं, एक बार चेक, एक बार टेस्ट करके देखिएगा, is this allowed to do that? One मंच की बात दूसरे पर करना, इज इट अलाउड? कहीं अलाउड नहीं होता, बहुत कम, बहुत कम होगा। But this is beauty of this Rajji की मेहर से किसी के भी गुण गाइए, जिनके अंदर जो गुण हो सुंदर साथ जी यहाँ गाए जाते हैं और उनको बहुत खिले हुए मुखों से उनको स्वीकार किया जाता है। तो कहते हैं भीम की नजर खुली, ये बहुत सुंदर लगा सुंदर साथ जी मुझे कल। भीम की नजर खुली, ये इनका वो होना चाहिए। मुझे लगता है जो हमारी पंच लाइन होती है ना, जो हमारा स्लोगन होता है ना, ज-, हो सकता है आगे और भी मिल जाए, पर फिलहाल ये मुझे बहुत अच्छा लगा। जाए पहुंची लीला में, भीम की नजर खुली, अंतर्दृष्टि खुल गई। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी उतनी रहनी वो उतार कर आए हैं।
पार का ज्ञान सुनते ही चोट लग गई कि नहीं, ये तो इनका आगे जा रहा है, जितना हमें पता है उससे बहुत आगे जा रहा है। जिस अक्षरातीत का कोई नाम धाम ठाम कुछ नहीं जानता, उसकी लीलाओं का अंदर का वर्णन कैसे करे जा रहे हैं श्री जी। कहते हैं उनकी नजर खुली, जाए पहुंची लीला मोह, तब आए कदमों लगा अपने कबीले सो। तो क्या कहते हैं, अब परम धाम की अखंड लीला का रसपान करने लग गए। अंतर्दृष्टि खुली और रसपान शुरू, नो डिले, प्रोसेस फिनिश्ड। कितनी जल्दी प्रोसेस हो गया उनका, हमारे प्रोसेस में कितना समय लग रहा है, क्योंकि रहनी में आना ये सिखा रहे हैं भीम भाई जी, जितना भी अपने अंदर उतारा है उसको बाहर रिफ्लेक्ट करना है सुंदर साथ जी। जितना भी ज्ञान अंदर गया, अभी तक कितना ज्ञान हम सब अपने अंदर समा चुके हैं, यदि वो हमारी रहनी में रिफ्लेक्ट नहीं होता तो फिर अभी बाकी है, बोलते पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, तो फिर अभी समय बाकी है सुंदर साथ जी। अभी चितवन का हम जो बोल रहे हैं ना, Rajji आ जाइए आ जाइए, मेहनत रहनी में करनी पड़ेगी, क्योंकि धनी के हृदय में इच्छा आ गई है, तो इसलिए रहनी की ओर भी हम सुंदर साथ बढ़ते चले जाएंगे। बट एक चेक हमने करनी माफक कृपा, कृपा माफक करनी भी तो है ना फिर सुंदर साथ जी, तो कृपा उस माफक की तो बटेगी ना हमारे ऊपर, बरस रही है बरस रही है। अब प्याला ही उतना सा उतना सा खुला हुआ है तो उतना ही अंदर जाएगा ना, अब प्याले को थोड़ा तो हिलाना पड़ेगा ना, धनी जी के हुक्म से ही हिलेगा, पर कहते करनी तो तुमको करनी पड़ेगी, इस जीव को भी साथ में मेहनत करनी पड़ेगी, पिया जी करवाएंगे धनी की कृपा से। ऐसे नहीं खुलती किसी की भी अंतर्दृष्टि। भीम भाई जी की अंतर्दृष्टि खुल गई, वो परम धाम की अखंड लीला का रसपान करने लगे। भैरव सेठ याद है ना सुंदर साथ जी, तीन दिन शॉर्टेस्ट टाइम जो आज तक की श्री बीतक साहब में आया भैरव सेठ जी, और उनके बाद भीम भाई जी का पढ़ रहे हैं हम। अखंड लीला का रसपान होने लग जाए जिनको और क्या चाहिए। यही तो टारगेट है सुंदर साथ जी, यही तो उद्देश्य है, सारी मेहनतों का जो उद्देश्य है, पिया जी के साथ उस लीला का रसपान होने लग जाए। इस भीम भाई जी के चरणों में कोटान कोट प्रणाम। पहले से ही साफ स्वच्छ शुद्ध हृदय शुद्ध रहनी, और जैसे ही पार के बान पार की बात सुनते हैं अखंड लीला की ओर अग्रसर हो जाते हैं। इसको जरूर दोहराएंगे, भीम की नजर खुली। क्या यहाँ कभी मेरा नाम भी आएगा सुंदर साथ जी? अपना अपना नाम यहाँ फिट करके देखिए कितना सुंदर लगेगा ये।
एक बार फिट करके देखिए, यदि मेरे साथ भी ये लिखा होगा तो कितना प्यारा लगेगा। जाए पहुंची लीला मो, मैं भी लीला में पहुंच गई। ये क्षण सबके जीवन में आएगा सुंदर साथ जी, और धीरे धीरे हम उस पल के बहुत पास पहुंचते जा रहे हैं। और बिल्कुल निराश नहीं होना, जैसे जैसे ब्रह्म ज्ञान श्री बीतक साहब हमारे अंदर प्रवेश करती जा रही हैं, और वो भी धीरे धीरे संजमे संजमे पिलाइए, तेज तेज नहीं जा रही, बहुत संजमे संजमे अंदर जा रही है और अंदर इवॉल्व होता जा रहा है। हमारा जो माया की तरफ दृष्टि है ना, वो आराम से धीरे धीरे इतना धीरे मुड़ रही है, वो आत्म की ओर, आत्म की दृष्टि जो जीव पे पड़ी हुई है ना, धीरे धीरे मुड़ती जा रही है पर आत्म की ओर, हमें पता भी नहीं लग रहा। इसीलिए तो इतने बदलाव हमारे जीवन में आ रहे हैं कि ये सुख दुख मैटर ही नहीं कर रहे, खुद ही शर्मा के मुख उधर कर लेते हैं कि इस पे अब कोई असर नहीं हो रहा। कहते हैं अब कदमों लगे अपने कबीले के संग आके कद-, कदमों लगते हैं। इसके पश्चात उन्होंने कुछ नहीं सोचा सुंदर साथ जी, पहले लीला का रसपान फिर Taartam ज्ञान ग्रहण किया इन्होंने। जो कहते हैं Taartam ज्ञान ग्रहण किए बिना ये नहीं किया जा सकता, पाठ नहीं पढ़ा जा सकता, ये भी नहीं किया जा सकता। लीजिए सुंदर साथ जी, पहले लीला का रसपान, उसके बाद Taartam ज्ञान ग्रहण किया तो हर कोई Rajji की वाणी पढ़ सकता है। Why it's not allowed सुंदर साथ जी? Rajji की वाणी पढ़ने का अधिकार हर एक को, हर एक जीव को, हर एक ईश्वरी सृष्टि को, हर एक ब्रह्म सृष्टि को उनका रसपान करने का अधिकार है। और ये तो एक सुंदर साथ जी क्या कहते, प्रेम, प्रेम करने का अधिकार तो हर एक को है ना। बाद में भी पालव बांधा जा सकता है, प्रेम पहले भी हो सकता है सुंदर साथ जी। इन्होंने तो एकाकार ही हो गया, अखंड लीला का भी रसपान कर लिया, बाद में Taartam ग्रहण किया। तो this is a very beautiful example. ये हम भीम भाई के बारे में ये बातें जरूर याद रखेंगे। एक बात कि जब वो आए उतना ज्ञान अपनी रहनी में उतार कर आए, नो ईर्ष्या, नो द्वेष, नो विकार। और क्या था, पाने की जिज्ञासा, खोज थी उनके अंदर, सच्ची खोज जिसको कहते हैं। जैसे ही पार का ज्ञान मिला, सोचा नहीं कि मेरे गुरु ने ये दिया है, उनको छोड़ के मैं इनको सुनूं या नहीं। नो, मेरी सांसें चली जाएंगी, मेरा जीवन व्यर्थ हो जाएगा, मैं इतना बड़ा वेदांताचार्य, मैं इनको क्यों सुनूं। नहीं, कोई अभिमान नहीं, कोई ईर्ष्या द्वेष विकार नहीं। ये हमने भीम भाई जी सूरत के सुंदर साथ से ये हमने सीखा। और वेरी इंपॉर्टेंट जो आज तक हमने नहीं पढ़ा था, अखंड लीला का रसपान करने लगे, इसके पश्चात तब आये कदमों लगा, अपने परिवार सहित Taartam ज्ञान उन्होंने बाद में ग्रहण किया। सुंदर साथ जी, कल कुछ बोलते बोलते ऐसा लगा कि आ, पता नहीं ये बात मुझे बोलनी चाहिए या नहीं, but I don't know, I don't have any control. जब बीतक साहब शुरू हो जाती है, यस्टरडे I noticed this सुंदर साथ जी, मैं हर एक बात आपसे ट्रांसपेरेंटली बिना कुछ छाने बिना कुछ मिक्स किए एज it is जैसी दिल में पिया जी देते हैं वैसी शेयर करने का प्रयास करती हूँ सुंदर साथ जी। कल मैंने नोटिस किया, I was speaking कहूँ या ना कहूँ मुझे नहीं पता, मैं बोल रही थी या ये मुख दिख रहा था बोलता हुआ, आवाज मेरे जैसी ही लग रही थी। मैंने सोचा बोलते बोलते ये बात नहीं बोलनी है, रोक दी जाए। I could not control सुंदर साथ जी। दो बार कल ऐसा हुआ, फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ मेरे साथ कल कि मैंने सोचा कि नहीं ये नहीं बोलना है, इसको यहीं छोड़ दो, पर वो एक्सप्लेन होता चला गया। कल पहली बार मुझे लगा कि ये डोर ये कैसे नाच रहा है मुझे नहीं पता पिया, ये किसके हाथ में चला गया इस टाइम, मेरे कंट्रोल में कुछ नहीं है अभी। तो धनी जी आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। ऐसे भावों को व्यक्त नहीं किया जा सकता। I can't tell you the true feelings जो कल मैंने फील किया सुंदर साथ जी। तो ये केवल और केवल धाम धनी की कृपा, केवल धाम धनी की कृपा और स्वामी जी प्योरली मेरे सरकार श्री, मेरे स्वामी जी, मेरे महाराज जी, केवल और केवल उनका आशीर्वाद होता है। इसलिए कभी नहीं कहना सुंदर साथ जी कि सोनिया ने ये बोला था या सोनिया ने ये किया था। I felt yesterday कि मैं कहती हूँ मैं कुछ नहीं हूँ, पर डीपली उन्होंने फील कराया कि तुम सच में कुछ नहीं हो, तुम चाहो भी तो रोक नहीं सकती, तुम चाहो भी तो बोल नहीं सकती। पहले गुरु से तोड़ के, फिर से आया सुंदर साथ जी वही बात, पहले गुरु से तोड़ के आया बीच निज धाम। तो सुंदर साथ जी जो अभी भी फंसे हुए हैं, ये पहले गुरु के आ, पहले गुरु के बहाने से पहले तन में जो सतगुरु आए थे उनका भी बताया हुआ है सुंदर साथ जी। छिपी हुई बड़ी बातें बीतक साहब में गुज छिपी हुई, हम कहीं पहले जो तन लिया था सतगुरु जी ने उसमें ही तो नहीं फंसे हुए ना। यस, ध्यान दीजिएगा सुंदर साथ जी, मेरे सतगुरु ने, मेरे भी सतगुरु सरकार श्री रहे हैं, मैंने उनसे Taartam ग्रहण किया, मैंने उनसे अथा अनंत लाड पाया है, पूरी नींव उन्होंने मजबूत की है, ईमान पे उन्होंने ही खड़ा किया है सुंदर साथ जी। पर परंतु मैंने टीका कभी नहीं पढ़ा था। I was not interested in reading मंथन, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं था चर्चा सुनने में। मैं बोलती थी पांच मिनट, उनके आशीर्वाद उनके हुक्म से वो कहते थे पांच मिनट बोलो, तो मैं प्रवचन प्रतियोगिता में पार्टिसिपेट किया करती थी, पर मुझे कुछ नहीं आता था। कोई मैं चर्चा भी कम ही सुनती थी। बीतक साहब एक रस्म की तरह सुना करती थी, पर अंदर कितना गया मैं नहीं जानती सुंदर साथ जी। पर उन्होंने ही इस तरफ लगाया, क्योंकि उन्होंने तब सेवा में लगाया हुआ था। आश्रम में सफाइयों की सेवा करो, टॉयलेट्स क्लीन करो, ऐसे करो ऐसे, पूरे आश्रम में घूम घूम के हम बस वही किया करते थे। पूरी टोली हमारी यही किया करती थी। सुंदर साथ ने भोजन जीम लिया, चलो सेवा करो। अब उन्होंने नाश्ता कर लिया, चलो सेवा करो। बस हम झाड़ू पोछा ये सफाइयां ही करते रहते थे। मैं चर्चा नहीं सुन पाती थी सुंदर साथ जी। शायद सेवा के माध्यम से उन्होंने इतना पक्का करना था सुंदर साथ को, जो जो उस समय झोंक के सेवा, बहुत सारे सुंदर साथ शरीर की परवाह किए हुए, बिना तन की परवाह किए हुए, बिजली में, कहीं माइक पे, कहीं कहीं बांस को लेके खड़े हैं सुंदर साथ, हर पल सेवा में लगे रहते थे। ईमान पे पक्का करना था Rajji ने इस जीव को। उस समय शायद वो क्षण आया ही नहीं था कि चर्चा मेरे अंदर चली जाए। तो सुंदर साथ जी, उसके बाद जीवन में ऐसी परिस्थितियां आई तो मैं क्यों गिर गई? Why did I fall? I analyzed my life कि मैं नीचे क्यों गिर गई, क्या कमी थी, क्या सेवा से ईमान उतना पक्का नहीं हुआ था? यस, इसका मतलब कमी थी। खाली सेवा से ईमान पक्का नहीं हो सकता। जीव खड़ा होता है पर ब्रह्म ज्ञान मिले बिना ईमान पक्का नहीं हो सकता। सुंदर साथ जी, उन्होंने बहुत दिया, अंदर भी गया, डेफिनेटली गया, Rajji को छोड़ के हम कहीं और जा नहीं पाए, पर पक्का नहीं हो पाया था मेरे अंदर। बहुत सारे सुंदर साथ के अंदर हो गया, परंतु सुंदर साथ जी रुकना नहीं है। पहले गुरु से तोड़ के पहले सतगुरु के तन से भी Rajji अलग करते हैं। कितने साल तो मैं इसी दुख में रही कि मेरा सतगुरु चला गया, तन छोड़ के चला गया, मतलब चला गया। एक बार शादी से टेन इयर्स के बाद मैं जालंधर गई, उन्होंने कहा तुम बोलती थी, सरकार कहते थे फाइव मिनट्स बोल लो। मैं बैठी सुंदर साजी, उन्होंने बिठाया ऊपर स्टेज के, और मैं सॉरी मांग के, जयकारा लगा के, क्षमा मांग के नीचे उतर आई कि मेरा अंदर सूना है, मेरे अंदर सरकार अपने साथ ही ले गए हैं, जो भी अंदर था मेरे पास कुछ नहीं है। मुझे लगता था वो चले गए हैं।
पर वो कहीं नहीं गए सुंदर साथ जी, सबके अंदर तो हैं, पर फिर भी एक तन के अंदर सतगुरु लीला आज भी कर रहे हैं। बस उनको पहचानना है। तो पहले सतगुरु के तन से मैं उनसे अलग होने को हम कभी हो ही नहीं सकते। जुड़ाव इतना परमानेंट है कि जो उनके अंदर था उससे अलग हो गए तो जीवन समाप्त हो जाएगा सुंदर साथ जी। तन से ना जुड़ के उनके अंदर के आवेश को, उनके अंदर के जोश को, उनके अंदर की शक्तियों को पहचान लिया होता तो आज हम सुंदर साथ ऐसे ना खो जाते माया में सुंदर साथ जी। आज भी वही शक्ति कार्य कर रही है जहां से अर्थ हुए थे, उसी शक्ति ने अर्थ किए थे, उसी शक्ति ने भावार्थ भी किए हैं सुंदर साथ जी। बस नजर भर चाहिए उसको पहचानने के लिए। कहते एक बार भी उन्होंने नहीं सोचा और पहले गुरु से तोड़ के आया बीच निज धाम। अपने पहले गुरु संन्यासी शंभुनाथ से संबंध तोड़कर आए। वो तो हमें तोड़ना नहीं है, हम इतने पक्के जुड़े हुए हैं धनी जी की शक्ति, उसके बिना अस्तित्व ही क्या है हमारा। हम नहीं टूट सकते और टूटना भी कभी नहीं चाहिए, नहीं तो बिखर जाएंगे सुंदर साथ जी। बस उस तन के अंदर, जीव के अंदर बैठे हुए यदि पिया जी से नाता जोड़ा था ना, तो आज भी उन पिया जी को पहचानना है कि वो कहाँ कार्य कर रहे हैं। यदि मैं तन लेके बैठी हूं तो वो भी तन लेके बैठे जरूर हैं। वे सुंदर साथ के समूह में सम्मिलित हो गए Taartam लेके सुंदर साथ जी, चर्चा का सुख पाए के। अब ऐसा नहीं है कि धाम की लीला को उन्होंने देख लिया तो अब वो क्यों चर्चा सुने भाई, हमें तो सारा आता है, हमारा ज्ञान तो पूरा हो चुका है, हमें और नहीं चाहिए। उन्होंने तो देख लिया धाम की लीला को सुंदर साथ जी, वो तो चर्चा सुने ही ना। अब क्या सिखा रहे हैं भीम जी भाई हमें, जितना मर्जी अंदर अनुभव मिल जाए, पर पिया जी की चर्चा से, चर्चा से, चर्चा से सुंदर साथ जी, यहाँ कुछ और नहीं लिखा हुआ अभी फिलहाल। यहाँ पे ये नहीं लिखा हुआ पूरी रात गायन कीजिए, गायन से सुख पाए के, किसी चौपाई में नहीं आया अभी तक की कि गायन से सुख पाए के या नृत्य का सुख पाए के, नहीं आया अभी तक। तो ध्यान से सुंदर साथ जी चलना है तो बीतक साहब के अकॉर्डिंगली रहनी करनी है, श्री मुखवाणी के अकॉर्डिंगली रहनी करनी है, किसी व्यक्ति विशेष के अकॉर्डिंगली रहनी नहीं करनी है। आई ओ टू माय सरकार श्री, आई ओ टू my Swami ji, but Shri Mukhwani और श्री बीतक साहब सबसे ऊपर हैं सुंदर साथ जी, सबसे ऊपर। जो एक एक शब्द ये कहता है हमें इन तनों से भी नहीं जुड़ना, इनके अंदर जो शक्ति कार्य कर रही है उनसे जुड़ना है। कहते चर्चा का सुख पाए के रह्या मोमिनों के काम, श्री मुखवाणी गायन करना चाहिए। जैसे जैसे श्री बीतक साहब में श्री जी करवाते हैं, आठ पहर की सेवा में आएगा सुंदर साथ जी, कितना गायन, कितनी चर्चनी, कितनी चर्चा, कितनी चितवनी, सब आएगा उसमें। पूरा बैलेंस डाइट देंगे वो हमें। डाइट प्लान्स होते हैं ना, कितना कार्ब्स लेना चाहिए, कितने विटामिन्स लेने चाहिए और कितना विटामिन सी होना चाहिए, वो तो हमें सब पता है। शरीर ठीक रखने के लिए हमें सब पता है। आत्मा के आहार की डाइट क्या होनी चाहिए, what is the equilibrium, what's the balance, balanced diet आत्मा की कैसे लेनी है, do we know about that? तो एक डाइट प्लान बनाना है, एक चार्ट सुंदर साथ जी। इसकी हेल्थ तो सबसे ज्यादा जरूरी है। जो मुड़ी पड़ी है जीव की तरफ, आँखें खराब हुई पड़ी हैं उसकी, तो अब उसके नेत्रों के लिए कुछ करना पड़ेगा ना, मोड़ने हैं उधर, थोड़ी सी हरकत उसको भी करनी पड़ेगी, श्रृंगार सजना पड़ेगा उधर का, तो उसकी डाइट का कितना ध्यान रखना है। हाउ मच कार्ब्स है ना, how much vitamin C, how much चर्चा, how much चर्चनी, how much Chitwani, how much रहनी, how much प्रेम, ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं उसके कि कितना कितना कितने टाइम पे लेना है। और हर समय कॉन्शियसनेस is very important. कोई भी डाइट प्लान हम जब फॉलो करते हैं तो कॉन्शियस रहते हैं पूरा दिन। टू आवर्स हो चुके हैं, अब मुझे ये लेना है। हाउ जो जो करते हैं उनको पता होगा। कोई यहाँ Rajji करें कोई बीमारी ना हो, पर यदि हो जाए कितना आहार का डॉक्टर ने जैसे बोला है इस दवाई के इतने समय के बाद ये लेना है, इस दवाई के साथ ये ये परहेज करने हैं, तब आप ठीक रह पाओगे। कितनी चिंता होती है अपने शरीर की, होनी भी चाहिए, क्योंकि शरीर एक साधन है, उसके बिना सुंदर साथ जी बैठना भी कैसे है, पढ़ना भी कैसे है, चितवन भी कैसे करनी है। शरीर is very important, but आत्म तत्व, आत्मा का कितना ख्याल रखना है कि कौन कौन से परहेज हैं। ब्रह्मवाणी पढ़ रहे हैं, असर नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि उठते ही हम किसी की निंदा चुगली तो नहीं कर रहे कहीं। स्वामी जी कहते हैं चितवन एक घंटा बैठे, दो घंटे निंदा कर ली, कैंसल, कैंसल नहीं, नेगेटिव में चले गए हम, उल्टा ही नेगेटिव में चले गए, क्योंकि चितवन में बैठकर ओवर कॉन्फिडेंट हो गए थे कि ले अब तो जो मर्जी करो, हम तो चितवन में बैठते हैं, हम तो वाणी सुनते हैं, कैंसल्ड। अगर किसी सुंदर साथ को कटु बोल दिया, शायद पिछले एक महीने की कैंसल्ड। सुंदर साथ जी, एक महीना हम अपनी जागृति की राह पे पीछे चले गए, एक सुंदर साथ का दिल दुखाया, कितना पीछे चले गए, कितनी मेहनत की थी आगे आने में, एक कटु वचन बोला, सारा कैंसिल हो गया। तो एक एक consciousness is very very important.
सजग सतर्क रहना है कि मेरी रहनी में कहीं ऐसा हो तो नहीं रहा, आज मैंने कितने दिल दुखा दिए, मैं तो सालों पीछे चली गई। बिल्कुल नहीं करना सुंदर साथ जी। अपने पहले गुरु संन्यासी से संबंध छोड़ के और फिर सुंदर साथ के समूह में आते हैं, रहिया मोमिनों के काम। कितनी सुंदर भीम जी भाई के लिए चौपाइयां लिखी गई हैं, ये देखिए उनका विशेषण सुंदर साथ जी। Have you noticed fourth charan is reserved. जब भी किसी सुंदर साथ की, प्यारे सुंदर साथ की बात आती है, फोर्थ चरण of chaupai is reserved for their गुण, देयर विशेषता, देयर एडजेक्टिव सुंदर साथ जी। तो हमें कितने गुण गाने चाहिए सुंदर साथ जी, कभी कंजूसी नहीं करनी चाहिए अपने सुंदर साथ के गुण गाने में। मैंने देखा उनके गुण गाते गाते ही मेरे अंदर फ्री में ही आने लग गए हैं, मेरे पास तो कोई गुण था ही नहीं, अभी भी नहीं है, एक अंश ही सही आपका अंदर आता जा रहा है केवल गुण गाने से। तो कहते रह्या मोमिनों के काम, श्री जी के मुखार बिंद की चर्चा के रस में इतने आनंदित हो गए कि अपना जीवन पूरा। आगे देखिएगा कैसे खड़े होके जाते हैं बारह मोमिनों में ये सज के सुंदर साथ जी, ब्रह्म सृष्टियों की जागनी में मोमिनों के काम ही आना है। अब मैंने माया के काम होते हैं छोड़ के चल पड़ेंगे श्री जी के साथ, मोमिनों का काम करना है अब मुझे। तो जो जो सेवा में सुंदर साथ लगा हुआ है, बधाई हो आपको, मनोनीत कर लिया है पिया जी ने आपको अपनी जागनी की कंपनी में, रह्या मोमिनों के काम। मैंने देखा है जूम में सेवा करने वाले सुंदर साथ की, देखा है सुंदर साथ जी, मैंने उनके कल परसों ही मैंने उनका कारोबार देखा है, कितना समय उनके पास होता है और कैसे मुझे इतना दर्द हुआ उस दिन कि इतना काम वो वहां भी करते हैं और इतनी सेवा में झोंक दिया है खुद को। How do you manage सुंदर साथ जी, शत शत प्रणाम। आपके चरणों में लोट पोट हो जाऊं तो मेरा जीवन सफल हो जाए। शत शत नमन आपको, कैसे आप इतनी सेवा करते हैं। मोमिनों के काम उन्होंने लगा दिया अपने जीवन को। सोने को मिलता है कि नहीं मिलता डजंट मैटर सुंदर साथ जी। एक व्यास गोविंद जी। तो अभी सुंदर साथ जी कितना कुछ हमने भीम जी भाई के लिए सुना, कितनी प्यारी प्यारी बातें पिया जी ने की, कैसे कैसे उनको पहचान हुई और धाम की लीला में भी मगन हो गए। फिर Taartam ज्ञान ग्रहण किया, एक बार नहीं सोचा कि ये गुरु को छोड़ूं, आगे जाऊं ना जाऊं। ब्यूटीफुल एग्जाम्पल कैसे हमें तनों को छोड़ के भी आगे बढ़ना है, क्योंकि रुका हुआ पानी सड़ जाता है। सुंदर साथ जी, ज्ञान का कभी अंत नहीं हो सकता, ब्रह्म ज्ञान का तो अनादि अनंत है, ये शब्दों में आए शब्दातीत जो कहलाए रे। सोचिए वो शब्द भी कैसे होंगे जिसमें शब्द अतीत आ गए हैं, शब्दों से पार, जिनको शब्दों में बांधा नहीं जा सकता, उनको शब्दों में बंधन, जैसे बंधन भाई ने उनको बांध लिया था, शब्दों में डाला गया। सुंदर साथ जी, उन लीलाओं को जिनकी एक कंकरी चौदह तबक उड़ा दे, कैसे ये शब्द होंगे? कैसे हमें भीम जी भाई की तरह बनना है। सुंदर साथ जी, एक ना सूफी मैंने सुने हैं एक दो दिन से, मैं आपको उनका सुनाती हूँ। यहाँ के जो सूफी गायक हैं वो ये सब कर लेते हैं, सूफी राइटर्स हैं, उनकी अवस्था देखिए कैसे शब्द कहाँ से चुन के वो ले आते हैं। हमारे तो रहनी में ये आ ही नहीं पा रहा है, क्यों नहीं आ पा रहा? पर मैंने देखा ब्रह्मवाणी बीतक साहब, बीतक साहब जैसे जैसे अंदर जाती जा रही है ना, वो रहनी हमारी जो ऐसे तोड़ी मरोड़ी पड़ी है ना, उसको धीरे धीरे उसके बल खत्म कर रहे हैं Rajji. सीधा बिल्कुल कर देना है, स्पष्ट, साफ, शुद्ध, ऑनेस्ट, ऐसी रहनी हम सबकी बन जाएगी। और फिर प्रेम ही प्रेम से भरपूर। क्या कहते हैं वो, सानू चढ़दा चढ़दा चढ़ ही गया, तेरे इश्क दा पक्का रंग पिया। सानू चढ़दा चढ़दा, मतलब चढ़ता चढ़ता चढ़ा, एकदम से भीम जी भाई की तरह नहीं चढ़ा हमें, धीरे धीरे कैसे रंग वो चढ़ता जा रहा है हमें खुद भी नहीं पता, कैसे हाल बदलता जा रहा है। पिया शुक्र है आपका। सानू चढ़दा चढ़दा चढ़ ही गया, तेरे इश्क दा पक्का रंग पिया। असी हुंदे हुंदे हो ही गए। धीरे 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 संज में संज में होते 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 जा रहे हैं। बहुत प्यारी हैं ये भी सुंदर साथ जी। असी हुंदे हुंदे हो ही गए, तेरे इश्क च मस्त मलंग पिया। सानू चढ़दा चढ़दा चढ़ ही गया, तेरे इश्क दा पक्का रंग पिया। असी हुंदे हुंदे हो ही गए, तेरे इश्क च मस्त मलंग पिया। एक तेरा नाता सच्चा है, मैं झूठे रिश्ते तोड़ ले। एक तेरा ही नाता सच्चा है, मैं झूठे रिश्ते तोड़ ले। दिल से तोड़े हैं, ऊपर से तो सब निभ रहे हैं, ऊपर से तो लग रहा है चरखा उनका ही कात रही हूं मैं, पर कात मैं पिया कर रही होती हूँ, उनको पता ही नहीं ये हाथ हिलते जा रहे हैं तुम्हारे लिए, अंदर चरखे की डोर भी बाहर उसकी, और अंदर जो गीत है, जो पिया की ट्यून चल रही है वो उनकी चल रही है, उनको पता ही नहीं कि वो रिश्ते नातों की डोर अंदर से टूट चुकी है।
एक तेरा नाता सच्चा है, मैं झूठे रिश्ते तोड़ लए, जिस दिन तो तेरे होए हाँ माया तो मुखड़े मोड़ लए, इसे लई दुनिया लड़दी ए, नित नवी साडे नाल जंग पिया। रोज दुनिया को शिकायतें होती हैं, ये ऐसा नहीं निभाती, ये फोन नहीं करती, ये ऐसा नहीं करते, ये ऐसा नहीं करते, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अंदर का आनंद टिकने ही नहीं देता। सुंदर साथ जी, अंदर जो बहता जा रहा है, जो चलता जा रहा है, जो मेहर की सेना बजाती जा रही है बाजंत्र, वो कुछ ताने कुछ सुनने ही नहीं देती। जिस दिन तो तेरे होए माया तो मुखड़े मोड़ ले, ऐसे लई, इसीलिए दुनिया लड़ती है, ऐसे लई दुनिया लड़दी ए, नित नवी साडे नाल जंग पिया। नित नई जंग लड़ती है और मुझे पता ही नहीं होता क्या बोलती जा रही है। असी हुंदे हुंदे हो ही गए तेरे इश्क च मस्त मलंग पिया, सानू चढ़दा चढ़दा चढ़ ही गया तेरे इश्क दा पक्का रंग पिया। अब कहते हैं हमें अब दुख भी मिल जाते पता ही नहीं लगता। असी कंडियां ते भी सौ जाइए, हम कांटों पे भी सोने को तैयार हैं पिया जी, दुखों के कांटे बिछा दो यहाँ पे, पता ही नहीं लगता। असी कंडियां तो भी सौ जाइए, सानू फिक्र नहीं कोई जख्मां दी। कितने जख्म ये दुनिया देती रहे कोई फर्क नहीं पड़ता। असी कंडियां ते भी सौ जाइए, सानू फिक्र नहीं कोई जख्मां दी, दुनिया कमली नू पता नहीं इश्के दियां उच्चियां किस्मां दी। उनको पता नहीं हमारा इश्क किस किस्म का है, बहुत ऊंची किस्म इस इश्क की है, ये दुनिया वाला नहीं है। यहाँ तो इश्क इश्क रटा जाता है, ये तो मेरे धनी का दूसरा नाम है, उसके दिल में डूबने का नाम है। कहते दुनिया को तो पता ही नहीं जो जख्म दे रही है यहाँ पे कि कौन सा इश्क मुझे हो गया है। असी कंडियां ते भी सौ जाइए, सानू फिकर नहीं हुण जख्मां दी, दुनिया कमली नू पता नहीं इश्के दियां उच्चियां किस्मां दी, असी बेफिक्रे जे हो गए हाँ। हम बेफिक्रों जैसे हो गए हैं। अब ब्रह्मवाणी ने अंदर जा जा के इतना असर दिखाना शुरू कर दिया है कि असी बेफिक्रे जे हो गए हाँ, तेरे इश्क सिखाया ढंग पिया, तेरे इश्क ने ये ढंग सिखा दिया यहाँ जीना कैसे है, यहाँ रहनी कैसे करनी है।
असी बेफिक्रे जय हो गए आं, तेरे इश्क सिखाया ढंग पिया। असी हुंदे हुंदे हो ही गए, तेरे इश्क च मस्त मलंग पिया। सानू चढ़दा चढ़दा चढ़ ही गया, तेरे इश्क दा सच्चा रंग पिया। तेरा दिल Waani च पढ़दे आं, तेरा दिल पढ़ते हैं हम इस Waani में, तेरे दिल के गहरे गुज रहस्य पढ़ते हैं। मैंने चेंज किए हैं थोड़े से वर्ड सुंदर साथ जी। तेरा दिल Waani च पढ़दे आं, चितवन करां तेरी हो के वे। चितवन ऐसे नहीं करनी कि वो कोई दूसरा है, उसकी हो के चितवन में बैठ के देखिए एक बार सुंदर साथ जी। कोई अलग अलग अस्तित्व लेके चितवन में नहीं बैठना, उसके हो जाइए, कहना नहीं है, उसके हो जाइए, फिर चितवन में बैठ के देखिए कितना आनंद आता है। कहते हैं तेरा दिल Waani च पढ़दे आं, चितवन करां तेरी हो के वे, मुखड़ा हर शै विच दिसदा ए। हर शै में, हर चीज में, हर पदार्थ में, हर इंसान में तेरा मुखड़ा ही दिखाई दे रहा है। अब मैं क्या करूं, हर सुंदर साथ में तेरा मुखार बिंद मुझे दिखाई देता है, तभी तो उन पे इतना प्यार आता है। तेरा दिल Waani च पढ़दे आं, चितवन करां तेरी हो के वे, मुखड़ा हर शै विच दिसदा ए, सानू ले गयो साथों खो के वे। मुझे मेरे से छीन के ले गए हो पिया बाप, मेरे अंदर ये जो तुम्हारी आत्म बैठी है ना, इस शरीर के, इस जीव के अंदर जो तुम्हारी आत्म बैठी है, उसको छीन के ले गए हो पिया बाप, वो मेरे पास नहीं रहती अब, अब वो तेरे पास ही रहा करती है। मुखड़ा हर शै विच दिसदा ए, सानू ले गयो साथों खो के वे, असी उड़िए विच आसमाना दे। हम उड़ते हैं अब, बाज की उड़ान, ब्रह्म सृष्टि की उड़ान, इश्क और इल्म के पंखों पे जो होनी चाहिए वो उड़ान हमारी शुरू हो चुकी है। अब कहते हैं असी उड़िए विच आसमाना दे, तेरे इश्क ने लाते खंब पिया। खंब होता है पंख, तेरे इश्क ने मुझे वो पंख लगा दिए हैं, इस ब्रह्मवाणी ने वो पंख मुझे दे दिए हैं। असी उड़िए विच आसमाना दे, प्रेम के आसमान में उड़ते हैं हम, तेरे दिल के आसमान में मेरी उड़ारी हो गई है, अब मैं उड़ती हूँ वहां पे जाके। तेरे इश्क ने लाते खंब पिया, असी हुंदे हुंदे हो ही गए, तेरे इश्क च मस्त मलंग पिया, सानू चढ़दा चढ़दा चढ़ ही गया, तेरे इश्क दा पक्का रंग पिया। अब ये रंग कभी नहीं उतर सकता सुंदर साथ जी, जो मेरे पिया ने चढ़ा दिया है। अब माया लाख जोर लगाए उस रंग को फीका भी नहीं कर सकती। एक बार चढ़ना मुश्किल है, फिर नहीं उतरता वो मजीठा रंग। ऐसा भीम भाई जी ने हमें सिखाया। पहले धाम की लीला में डूब के बाद में Taartam लेके मोमिनों के ही काम आना उन्होंने सिखाया। झोंक दीजिए स्वयं को सुंदर साथ जी सेवा में, माया को छोड़ने को कोई नहीं कह रहा, माया के लिए मर जाइए बस। काम छोड़ने को कोई नहीं कह रहा, कीजिए बिजनेस कीजिए। सुंदर साथ से सीखने को मिला मुझे कैसे अपने बिजनेस संभालते संभालते कैसे मोमिनों के लिए सारा काम करना है। सुंदर साथ जी बहुत सुंदर, जो सुंदर साथ जो सेवा कर सकता हो अपने तौर पे अपने स्तर पे जरूर कीजिए, कोई पीछे ना रहिएगा। पता नहीं कब वो इश्क का रंग इस सेवा से गाढ़ा करते जाएं। वाणी अंदर जा रही है, वाणी वाणी अंदर जाती है, उसके असर को गाढ़ा कौन करता है, उसको ज्यादा असरदार कौन बनाता है। कहते हैं ना ये दवाई लो, इसके साथ ये खाओगे ना बहुत असर करेगी। ब्रह्मवाणी के साथ सेवा जाएगी ना सुंदर साथ जी, रहनी अंदर जाएगी, वाणी बहुत असर करेगी। यहाँ से उठकर भी उसका असर खत्म नहीं होगा, क्योंकि सेवा उसको पूरा दिन कंटिन्यू करेगी उस असर को। इसलिए जरूर हर सुंदर साथ सेवा में रहे, हर सुंदर साथ ईमान पे पक्का हो, मेरे पिया की ओर अग्रसर हो, हर हर प्यारे सुंदर साथ को उनके दर्शन हो, यही दिल की इच्छा है। हर सुंदर साथ आपस में जितना मुझसे प्यार करते हैं उनसे उससे भी ज्यादा आपस में प्यार करें सुंदर साथ जी। एक दूसरे का दिल दुखाने की तो कहते हैं ना, माया के दुखों की तो बात ही अब दिल में नहीं आती सिंधी में जाकर। तो ऐसा ही सुंदर साथ को दुखाने की तो बात भी नहीं आनी चाहिए। कैसे मैं सुख दे दूं इनको, कैसे सेवा कर दूं, कैसे बिछ बिछ जाऊं इन चरणों में जहां मेरे धनी की बैठक सूक्ष्म रूप से ही सही पर बैठे मेरे पिया हैं इन सुंदर साथ के अंदर। कब ये सूक्ष्म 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 सा प्रेम मिलकर इश्क की सुराही बन जाएगा पता भी नहीं लगेगा सुंदर साथ जी। अब क्या कह रहे हैं, एक व्यास गोविंद जी रहे वल्लभी मार्ग में। वल्लभाचार्य आ चुके हैं फिर से, तीसरी बार वल्लभाचार्य मत के अनुयायी हैं। अभी पीछे भी सुंदर साथ जी वल्लभाचार्य आए थे, कहाँ आए थे? अभी अभी पिछ थोड़े थोड़ी चौपाइयों पहले वल्लभाचार्य आए थे। एक तो हमें याद है पहले से राधा वल्लभी हरिदास जी, और वल्लभाचार्य कौन थे? कांजी भट्ट जी, उनको मानते थे। अभी अभी एक फिर से आए थे जी, कुसुम आंटी प्रणाम जी।
भीम भाई।
जी, बहुत <laughs> बहुत सुंदर।
भीम भाई और श्याम भाई।
वेदांत के हैं ये, वेदांत के। तो वल्लभाचार्य के भीम भाई ही आए थे श्योर?
हाँ जी, मेरे को तो यही लगता है।
वेदांताचार्य आए थे जी। उनके गुरु तो नहीं थे कहीं वल्लभ, वल्लभ के अनुयायी? इसको क्लियर करेंगे सुंदर साथ जी, एक बार कंफर्म करेंगे जी। गोविंद जी व्यास वल्लभाचार्य मत के अनुयायी थे, तीसरी बार आए हैं अभी। सुनीता सिंगल दीदी बता रहे हैं, अति सुंदर ब्यूटी ऑफ नोट्स। हाँ जी सु-, सुनीता दीदी।
प्रणाम जी दीदी, सूरत में मोहनदास जी थे वल्लभाचार्य जी।
जी बिल्कुल सही, अति सुंदर, मेरे भी ध्यान से निकल गया था वो। तो सूरत में मोहनदास जी जो थे वो थे वल्लभाचार्य मत के अनुयायी। अति सुंदर, आपने लिखा है तो बिल्कुल ठीक लिखा होगा। उनने चर्चा सुनी भागवत के वचनों से। व्यास नाम भी व्यास है, लिखा भी तो व्यास जी ने है भागवत, तो इनका नाम भी व्यास उपाधि लगाई जाती है सुंदर साथ जी जो इस मार्ग में होते हैं। हरजी व्यास याद है ना, तो यहाँ भी व्यास गोविंद जी भागवत के वचनों से आकर अखंड ब्रज और अखंड रास का प्रसंग सुन रहे हैं। क्या अखंड ब्रज अखंड रास को छोड़कर, ब्रज और रास को छोड़कर, श्री Krishna त्रिधा लीला को छोड़कर क्या जागनी करनी संभव है सुंदर साथ जी? बार बार आता है, देवचंद्र जी अखंड ब्रज और रास की चर्चा किया करते थे, Prannath जी बार बार आता है अखंड व्रज और अखंड रास की चर्चा किया करते हैं। शुरुआत इसी से की जाती है, नहीं छोड़ा जा सकता और छोड़ना भी नहीं चाहिए। मेरे पिया ने तन धारण किया है भाई, अपने सतगुरु के तन से हम इतना प्रेम करते हैं, इतना जुड़ जाते हैं कि दूसरा तन हम स्वीकार नहीं कर पाते कि इनमें भी Rajji की शक्ति आई है। हम कहते हैं हमारे ही सतगुरु में सब खत्म हो गया, उसके बाद Rajji सबके दिलों में आ गए हैं, उसके बाद Rajji अलग तन में आ ही नहीं सकते क्योंकि मेरी आस्था सतगुरु से उस तन से जुड़ी हुई है। तो फिर वो तो Krishna जी का तन है, साक्षात आवेश स्वरूप ने लीला की है सुंदर साथ जी। धनी श्री देवचंद्र जी की जय हम बोल सकते हैं, तो Krishna जी की जय क्यों नहीं बोली जा सकती? इस प्रश्न का उत्तर जरूर किसी के दिल में आए तो दीजिएगा। देवचंद्र जी भी तन का नाम है, Krishna जी भी यदि हम कहते हैं तन का नाम है तो उनकी जय बोल सकते हैं, तो उनकी क्यों नहीं? सबकी जय बोलिए सुंदर साथ जी, या तो किसी की भी मत बोलिए। एक जयकारे की ये जो प्रथा है, ये परंपरा है, ये निभानी है तो सबकी बोलिए ना सुंदर साथ जी, खुल के बोलिए। पता नहीं कब Krishna जी का वो प्रेम जो पिया ने उस तन में हमें दिया था, पता नहीं कब मेरे अंदर प्रवाहित होने लग जाए।
धनी श्री देवचंद्र जी सतगुरु, हमारी सतगुरु श्यामा महारानी, उनकी भी बोलिए सुंदर साथ जी। पता नहीं कब उनके जैसे दर्शन हमें भी हो जाएं, क्या पता सुंदर साथ जी कौन सा क्षण क्या डिसाइड कर दे। एक कटुता जो तन मेरे पिया नहीं धारण किया हो उसके लिए की गई कटुता क्या पता कितने वर्षों या कितने जन्मों मुझे पीछे लेकर चली जाए। मेरी ही आत्म जागृति की राह में नुकसान किसी का नहीं हो रहा, नुकसान अपना हो रहा है। अखंड ब्रज भागवत के वचनों से चर्चा सुन रहे हैं, क्योंकि शुरुआत ये भी नहीं कि हमें इन्हीं में ही, इन्हीं में ही रहना है, नहीं, आग स्टार्टिंग की है सुंदर साथ जी। एक एक प्रसंग को बहुत ध्यान देना है। ऐसा भी नहीं कि उन्होंने श्रीमद् भागवत की चर्चा सुनी हमें भी वही करनी और सुननी चाहिए। No, this is the beginning सुंदर साथ जी। बात करने की बिगिनिंग इससे हो रही, बाद में कहाँ पहुंच जाते हैं। भीम जी भाई वेदांत पे रुके नहीं रहे, Ved पे स्टार्ट किया उन्होंने, वेदांत पे एंड कहाँ जाकर हुआ है वो जरूर ध्यान देना है। यदि तो हमें वहीं रह जाना है तो श्रीमद् भागवत ही करते सुनते रहेंगे, आगे जाना है तो भीम जी भाई की तरह इनकी तरह आगे जाना है तो आगे का सुनना पड़ेगा। ये है बस, एक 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 ही चरण को लेकर बैठ जाएंगे, अगर इसी को लेकर बैठ जाएंगे तो भी नुकसान हो जाएगा। इसको पूरा ही छोड़ देंगे ब्रिज और रास, बैलेंस सुंदर साथ जी, पूरा भी नहीं छोड़ना और बिल्कुल इसी से ही नहीं लगे रहना, ब्रह्मवाणी से जुड़ना है अल्टीमेटली। स्टार्टिंग चाहे इन्हीं से ही की हो, डजेंट मैटर। तो कैसे बैलेंस होता है, कहाँ से स्टार्ट करना है, कहाँ मिडल, कहाँ एंड, ये हमें बीतक साहब सिखा रही है। बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, आप सबके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। Though I realized I don't have any control on my words, मेरे शब्दों पे मेरा अब नियंत्रण खत्म हो चुका है, वो था ही नहीं कभी, पर शायद मुझे समझ नहीं थी, I did not realise. पर फिर भी जीव की ग्राह्य शक्ति से जो भी कमियां रहती हैं या इन शब्दों से भी किसी को भी जरा सा भी दुख गया तो सुंदर साथ जी मेरी राह बहुत मुश्किल हो जाएगी, उसके लिए मुझे क्षमा कर दीजिएगा। प्रणाम जी, प्रणाम।